प्यारे बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Golden Pathshala में। दोस्तों national means cum merit scholarship exam के लिए विज्ञान की क्लास में आज हम लोग पढ़ेंगे एक महत्वपूर्ण चैप्टर है जीव जगत। दोस्तों बायोलॉजी का ये चैप्टर है। इससे पहले हमने भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान के सभी प्रश्न चैप्टर वाइज आप सभी को पढ़ा दिए हैं। आज से हम लोग जीव विज्ञान स्टार्ट करते हैं, जिसमें पहला चैप्टर है जीव जगत। इससे संबंधित बच्चों आपकी परीक्षा में हर वर्ष तीन से चार प्रश्न पूछे जाते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न इस वीडियो में लिए गए हैं और यहाँ से आपके प्रश्न हंड्रेड परसेंट बनेंगे। जो भी प्रश्न आपको नहीं आता है उसको आप कॉपी पर नोट करते हुए चलेंगे। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर बच्चों दिया गया है, मूल रोम पाई जाती है। ऑप्शन दिए गए हैं तना में, पत्ती में, कली में या जड़ में। तो बच्चों मूल रोम, मूल का मतलब ही होता है जड़, तो मूल रोम किस में पाई जाती है? जड़ में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, प्राकृतिक वर्ण द्वारा जीव जातियों के विकास की परिकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? ऑप्शन है Weismann, Hugo de Vries, Charles Darwin या लैमार्क। तो ये बच्चों काम किया था चार्ल्स डार्विन ने। सी ऑप्शन बच्चों सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन लिखने वाला है, आप इसको लिख कर याद करें। क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, प्रांकुर से पौधे का कौन सा भाग बनता है? प्रारोह, मूल, पत्ती या पुष्प। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा प्रांकुर से पौधे का प्रारोह भाग जो है विकसित होता है, बनता है। अब ये क्या होता है, आपने अगर बीज को उगते हुए देखा होगा तो उसमें दो चीज़ें पहले निकलती हैं। पहले आपका मूल मूलांकुर निकलता है, उसके बाद प्रांकुर निकलता है। प्रांकुर से पौधे का जो ज़मीन के ऊपर का भाग होता है जिसमें पत्तियां और तना होता है, ये निकलता है, बनता है। इसके अलावा जो मूलांकुर होता है उससे जड़ का निर्माण होता है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। क्वेश्चन नंबर चार है, सहारा देने वाली जड़ें पाई जाती हैं मूली में, गन्ने में, गाजर में या आलू में। तो सहारा देने वाली जड़ें बच्चों गन्ने में पाई जाती हैं। इसका बी ऑप्शन सही जवाब हो जाएगा। सहारा देने वाली जड़ें क्या होती हैं, जैसे बरगद में आपने देखा होगा जो शाखाओं से जड़ें निकलती हैं और नीचे ज़मीन में लग जाती हैं, तो वो सहारा देने जड़ें होती हैं। इसी प्रकार से गन्ने में भी जड़ें आपको दिखाई देती हैं जो तने से निकलती हैं, तो वो आपकी हो जाएंगी सहारा देने वाली जड़ें। पाँच नंबर क्वेश्चन है, एक वर्षीय पौधा है गुलाब, आम, केला और गेहूं। तो एक वर्षीय पौधा वो पौधा होता है जो एक वर्ष के अंदर काट लिया जाता है, ठीक। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, गेहूं जो है एक वर्षीय पौधा है। इसके अलावा गुलाब, आम, केला ये बहुवर्षीय पौधे हो जाते हैं। बच्चों दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह में आपके तीन प्रश्न देखो पूछे गए हैं। छठा नंबर क्वेश्चन कहता है कि पर्णवृंत भाग है जड़ का, तने का, पत्ती का या पुष्प का। तो पर्णवृंत, पर्णफलक, मध्य सिरा और बहुत सारे भाग जो पत्तियों के भाग होते हैं। इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा पत्ती का भाग होता है पर्णवृंत। ठीक, क्वेश्चन नंबर सात दिया गया है, जड़ों का विकास होता है प्रांकुर द्वारा, मूलांकुर द्वारा, तने द्वारा या पत्ती द्वारा। तो हमने आप सभी को अभी बताया कि जड़ों का विकास होता है मूलांकुर द्वारा, तो मूलांकुर द्वारा यानी बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, फलों का विकास होता है, फल किससे बनते हैं? प्रांकुर द्वारा, मूलांकुर द्वारा, अंडाशय द्वारा या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों प्रांकुर द्वारा आपने सीखा कि प्रारोह तंत्र का विकास होता है, मूलांकुर से जड़ तंत्र का विकास होता है और अंडाशय से ध्यान रखेंगे फलों का विकास होता है। अंडाशय से किसका विकास होता है? फलों का विकास होता है। और एक होता है बीजांड, बीजांड से पौधे में जो फल लगता है और उसमें जो बीज होते हैं वो बीजांड से विकसित होते हैं। तो इसको ध्यान रखेंगे, प्रश्न आपका बन सकता है। क्वेश्चन नंबर नौ है, पत्ती का भाग नहीं है। पर्णफलक ये होता है पत्ती का भाग, मध्य सिरा ये भी आपका होता है, बाह्य दल और पर्णवृंत। तो पर्णवृंत जो है ये तो पत्ती का भाग है, लेकिन बाह्य दल अगर आप देखेंगे तो ये पुष्प का भाग होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस पे चलते हैं। तो दस नंबर क्वेश्चन कहता है कि पौधे में जल का अवशोषण किस अंग द्वारा होता है? तो पौधे में जल का अवशोषण होता है जड़ के द्वारा। जड़ ही तो पौधे के पानी को जो है पूर्ति करते हैं। जड़ जो होती हैं ज़मीन से लगी होती हैं और ज़मीन से ही पानी का अवशोषण करती हैं। तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन पौधे में नर जननांग है? तो नर जननांग कौन सा है? बाह्य दल, दल, पुंकेसर या स्त्री केसर। तो नर जननांग है बच्चों पुंकेसर। ये पुंकेसर जो होता है वो नर जननांग होता है। स्त्री केसर क्या है? मादा जननांग होता है। बारह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन से जंतु अंडे देते हैं? पेंगोलिन, प्लेटिपस, मोंगूज या ओपोसम। तो बच्चों जो प्लेटिपस होते हैं ये एक ऐसे स्तनधारी जंतु होते हैं जो अंडे देते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। इसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर तेरह पर चलते हैं। तो इसमें दिया गया है कि एक कोशिकीय जीव है। एक कोशिकीय जीव कौन सा है? केचुआ, मनुष्य, युगलिना या छिपकली। तो एक कोशिकीय जीव जो हम अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते, उसको देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का इस्तेमाल करना होता है। तो ये आपका राइट आंसर सी ऑप्शन हो जाएगा। युगलिना है, पैरामीशियम है, इसके अलावा अमीबा हो गया, ये कोरोना वायरस हो गया, ये सभी एक कोशिकीय जीव होते हैं। केचुआ आपने देखा होगा, मनुष्य, छिपकली सब देख सकते हो आंखों से, इसलिए ये बहुकोशिकीय जीव होते हैं। चौदह नंबर क्वेश्चन है, अपुष्पी पौधा है जिसमें पुष्प नहीं होता, ऐसा कौन सा पौधा है? आम में आपने पुष्प देखा और जामुन भी पुष्प वाला होता है, केले में भी पुष्प होता है, फूल होता है। फर्न आपका राइट आंसर बच्चों हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह कहता है, लीनियस को किस लिए श्रेय मिला है? अर्थात लीनियस किस लिए प्रसिद्ध हैं? द्विनाम पद्धति, बायोजेन परीक्षण सिद्धांत, जीन सिद्धांत का आविष्कार या रुधिर परिसंचरण तंत्र। तो इसका बच्चों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, द्विनाम पद्धति के लिए लीनियस को जाना जाता है। सोलह नंबर प्रश्न है, पांच जगत वर्गीकरण में एक कोशिकीय हरे शैवालों को किस जगत में शामिल किया जाता है? तो ये बच्चों मेटाफाइटा वर्ग में होते हैं, तो आप इसको लिख लीजिए, लिख लेंगे तो आपको याद रहेगा। मेटाफाइटा वर्ग में तो रख देंगे यहाँ पर शैवालों को शामिल किया जाता है। द्विनाम पद्धति लीनियस ने दिया था। ऐसे आप जो है वन लाइनर के रूप में लिख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, कवक आमतौर पर आरक्षित खाद्य सामग्री को किस रूप में संग्रहित करते हैं? कवक की बात किया जा रही है, स्टार्च के रूप में, ग्लाइकोजन और तेल के रूप में, लिक्विड के रूप में या प्रोटीन के रूप में। तो बी ऑप्शन सही है, ग्लाइकोजन और तेल के रूप में जो है अपनी खाद्य सामग्री को संरक्षित रखते हैं। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव अंडज है? अंडज का मतलब है अंडे देने वाला है। चूहा, गिलहरी, मेढक, खरगोश। तो जो मेढक होता है ये अंडे देता है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब बच्चों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी मछली है? तो मछली कौन सी है ये बताना है। रेजिस मछली, ब्लास्टर, सालमन या व्हेल। तो बच्चों रेजिस मछली जो होती है ये मछली नहीं होती, ध्यान रखेंगे। ब्लास्टर को हम झींगा मछली कहते हैं, तो झींगा मछली ये मछली नहीं होती, ये भी ध्यान रखना है। व्हेल एक स्तनधारी होती है, तो सालमन आपका राइट आंसर हो जाएगा। सालमन क्या है? एक मछली है, मछली का प्रजाति है। बीस नंबर प्रश्न कहता है कि आलू है फल, कंद, जड़, इनमें से कोई नहीं। तो फल तो नहीं है ये, जड़ भी नहीं है, तो कंद आपका राइट आंसर हो जाएगा। आलू क्या है? कंद है। इसके अलावा अगर पूछा जाए कि आलू क्या है, तना है, तो आलू तना होता है, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कहता है एक मीटर से कम ऊंचाई वाले पौधों को कहते हैं। जिनकी ऊंचाई एक मीटर से कम होती है वो पौधे क्या कहलाते हैं? शाक, वृक्ष, झाड़ी या इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों जो एक मीटर से कम वाले होते हैं पौधे उनको शाक कहते हैं, शाकीय जो है पौधे कहा जाता है। और जो पौधे एक से तीन मीटर के बीच में होते हैं उनको झाड़ी कहते हैं। और जो तीन मीटर से बड़े वृक्ष होते हैं उनको वृक्ष कहा जाता है। जो बड़े पौधे होते हैं उनको वृक्ष कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर बाईस दिया गया है, मेढक है जलीय प्राणी, स्थलीय प्राणी, उभयचर प्राणी या वायवीय प्राणी। तो मेढक बच्चों होता है उभयचर प्राणी, है ना। ये जल और थल दोनों पर सरवाइव कर लेता है, अनुकूलित कर लेता है। तेईस नंबर प्रश्न कहता है कि उस पेड़ पौधे को क्या कहते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं? तो अपना भोजन स्वयं बनाने वाले पेड़ पौधे स्वपोषी कहलाते हैं। सी बी ऑप्शन आपका सही जवाब हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हरे पौधे किस क्रिया द्वारा अपना भोजन स्वयं बनाते हैं? तो इसका आंसर सभी को पता हो गया, ऑप्शन नंबर ए होगा, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हरे पौधे अपना भोजन बनाते हैं। पच्चीस नंबर प्रश्न है, वनस्पति विज्ञान के जनक का नाम क्या है? लीनियस, अरस्तु, थियोफ्रेटस, इनमें से कोई नहीं। तो लिख लीजिएगा, वनस्पति विज्ञान के जनक थियोफ्रेटस हैं। कौन है? थियोफ्रेटस। सी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, वर्गीकरण का जनक किसे कहा जाता है? लीनियस, थियोफ्रेटस, अरस्तु या डार्विन? तो वर्गीकरण का जनक कहते हैं लीनियस को। ये भी आप लिख लीजिएगा प्रश्न। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, जंतु विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो जंतु विज्ञान का जनक अरस्तु को कहते हैं। इसका डी ऑप्शन बच्चों सही है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस कहता है कि मछली अपने किस अंग द्वारा श्वसन करती है? तो मछली किस अंग द्वारा सांस लेती है? तो आप सभी को पता होगा, कई मॉडल पेपर प्रैक्टिस सेट के माध्यम से ये क्वेश्चन पढ़ाए जा चुके हैं। तो गलफड़ों के द्वारा सांस लेती हैं मछलियाँ। बी ऑप्शन सही है, गिल्स होते हैं, गलफड़े होते हैं। उनतीस नंबर प्रश्न है, जल में मेढक अपने किस अंग द्वारा सांस लेता है? यानी अगर वो ज़मीन पर रहेगा तब भी सांस ले लेगा और जल में रहेगा तब भी सांस लेता है। तो जल में जब रहता है तो वो अपने त्वचा द्वारा सांस लेता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। इसके अलावा ये प्रश्न ये भी बन सकता है कि केचुआ जो होता है वो किस अंग द्वारा श्वसन करता है? तो वो भी त्वचा द्वारा ही सांस लेता है, केचुआ भी त्वचा द्वारा सांस लेता है। तीस नंबर प्रश्न कहता है कि पौधे उत्सर्जन क्रिया में क्या निकालते हैं? पौधे उत्सर्जन क्रिया में क्या निकालते हैं? गोंद, rubber, tannin, A B C दोनों। तो डी ऑप्शन सही है, ए और बी सी दोनों ऑप्शन सही है। गोंद भी निकलता है, रबर भी निकलता है और टेनिन भी निकलता है। इकतीस नंबर प्रश्न कहता है पौधे के जमीन के अंदर का भाग क्या कहलाता है? तो पौधे के जो जमीन के अंदर भाग होता है उसको जड़ तंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? जड़ तंत्र कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, पौधे के जमीन के ऊपर का भाग प्रारोह तंत्र कहलाता है। ए ऑप्शन सही है। तैंतीस नंबर प्रश्न कहता है कि प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक जड़ों के द्वारा किसका निर्माण होता है? अपस्थानिक जड़ों का, मूसला जड़ों का, मूल रोम का या रेशेदार जड़ों का? तो जो अपस्थानिक जड़ें होते हैं उसी को ही रेशेदार जड़ कहते हैं। और इसमें आपका राइट आंसर है मूसला जड़। मूसला जड़ में तीन प्रकार की जड़ें होती हैं, अपस्थ, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक जड़ों से मिलकर के मूसला जड़ का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस कहता है कि एक मीटर से कम नाप के पौधों को क्या कहते हैं? तो ये रिपीट प्रश्न है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, शाकीय वृक्ष या शाकीय पौधे कहलाते हैं। तीन मीटर से अधिक लंबे वृक्ष पौधों को क्या कहते हैं? तो वृक्ष कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस पर चलते हैं, किसी एक मुख्य द्विवर्षीय पौधे का नाम बताइए।
मुख्य द्विवर्षीय पौधा केला है, चना है, मटर है या गेहूँ। तो चना, मटर, गेहूँ ये सभी छः महीने या तीन महीने के अंदर फसलें काट ली जाती हैं, इसलिए ये तो एक वर्षीय हो गए, लेकिन केला आपका द्विवर्षीय पौधा हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही है। सैंतीस नंबर प्रश्न है, पौधे के किस अंग द्वारा जड़ों से पत्तियों तक जल का संवहन होता है? पौधे के किस अंग द्वारा जड़ों से पत्तियों तक जल का संवहन होता है? जड़ द्वारा, तने द्वारा, पर्णफलक द्वारा या पर्णवृंत द्वारा। तो ये बच्चों एक जो माध्यम होता है जल को ले जाने का और लाने का, वो होता है तना। बी ऑप्शन सही जवाब होगा। ये पाइप का काम करता है पौधों में। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, पत्ती द्वारा जल बाहर निकालने की क्रिया क्या कहलाती है? वाष्पोत्सर्जन, श्वसन, प्रतान, प्रकाश संश्लेषण। तो इसका बच्चों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाष्पोत्सर्जन क्रिया द्वारा पत्तियाँ जल से, जल को बाहर निकालती हैं। उनतालीस नंबर प्रश्न आप देखें तो पुष्प का नर भाग किसे कहते हैं? ये भी आपको प्रश्न आता होगा, पहले भी आंसर इसका बता दिए हैं। पुंकेसर जो होता है वो पुष्प का नर भाग होता है और जो स्त्री केसर होगा ये मादा भाग होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर चालीस है, कमजोर तने से निकलने वाली पतली पतली धागेनुमा संरचनाओं को क्या कहते हैं? आपने लौकी और कद्दू का पौधा देखा होगा, उसमें जो है आपको पतली पतली धागेनुमा संरचनाएं आप देखेंगे तो मिलेंगी, तो वो क्या होती हैं? बाह्य दल, कुंभी जड़ें, प्रतान या प्रस्थानिक जड़ें। तो ये बच्चों प्रतान कहलाती हैं, सी ऑप्शन सही होगा। इकतालीस नंबर प्रश्न है, पर्ण फलक तथा पर्णाधार के बीच डंठल नुमा जो भाग होता है क्या कहलाता है? तो डंठल नुमा जो भाग होता है वो पर्णवृंत कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बच्चों सही जवाब हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन कहता है कि गाजर की जड़ों को क्या कहते हैं? तर्कुरूप, कुंभी रूप, शंकुरूप या प्रतान। तो गाजर की जो जड़ होती है तो उसको हम कहते हैं शंकुरूप, क्योंकि ये गाजर जो है शंकुरूप ही बनी हुई होती है ना। तो इसको जैसे मान लो ऐसे हम बना सकते हैं गाजर को, तो ये शंकुरूप बन जाती है ना, इसलिए इसको शंकुरूप कहेंगे। ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। तो ये बच्चों इस चैप्टर से लेकर के बयालीस प्रश्न थे और इन बयालीस प्रश्नों में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए, मोबाइल में जितने भी ग्रुप हैं सब में शेयर कर दीजिए, जिसको ज़रूरत हो वहाँ तक आप ज़रूर इसको पहुँचाएँ। और आज के बाद हम लोग जो है लगातार बायोलॉजी क्लास करेंगे, अर्थात जीव विज्ञान में जो भी चैप्टर हैं वो लगातार पढ़ लेंगे और इसके बाद जो है आपका विज्ञान का जो कोर्स होगा कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम लोग जो है मॉडल पेपर हल करेंगे और प्रैक्टिस लगातार करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।